आज हम बात करने वाने हैं तंबाकू के खतरनाख नुकसान के बारे में तंबाकू के सेवन करने की संक्या तेजी से बढ़ती जा रही है आज के यूवां भी तेजी से इसकी गिरफ्त में आ रहे हैं और इससे ना सिर्फ वो तंबाकू के आदी हो रहे हैं बलकि उनके जीवन का एक हिस्सा बनता जा रहा है बहुत से लोग तंबाकू का इस्तमाल सिक्रेट के रूप में करते हैं तो कुछ ऐसे लोग हैं जो तंबाकू को चबाते हैं तंबाकू में निकोटीन पाया जाता है इसका सेवन धीरे-धीरे इसकी आदत लग जाती है अगर आप अभी तक तंबाकू के सेवन से सस्ट पर होने वाले प्रभाव से अनजान है तो आईए जानते हैं इससे होने वाले नुकसान के बारे में सबसे पहला नुकसान है मूँ और दातों की समस्या रिसर्च में पाया गया है कि तंबाकू के सेवन से मूँ में लिकोपलेकिया होने का खत्रा जादा रहता है लिकोपलेकिया मूँ के अंदर होने वाला बूर और सफेद रंग का धबा है जो की कैंसर का रूप ले लेता है इसके अलावा तंबाकू का सेवन करने वालों के दातों में दाग के निशान पढ़ जाते हैं और इसकी वज़े से मसूडे की बिमारी और दात तूटने लगते हैं दूसरा है कैंसर तंबाकू के सेवन से पेट आथ और मूँ में कैंसर की समस्या बढ़ती जा रही है इसके साथी महिलाओं में सर्वाइकल कैंसर भी बढ़ता जा रहा है तंबाकू का सेवन करने वालों को किड्नी खराब होने की संभावना जादा रहती है क्योंकि तंबाकू का किड्नी पर बहुत बुरा असर पड़ता है जिससे किड्नी डैमेज हो जाती है हिर्दे संबंदी बिमारियां तंबाकू के सेवन से हिर्दे संबंदी बिमारियां, बलड संबंदी कई बिमारियां हो सकती हैं तंबाकू का सेवन करने वालों में high blood pressure, heart attack का खत्रा बढ़ जाता है तो कहा जाता है तंबाकू एक मीठा जहर है और ये धीरे धीरे इंसान को अंदर से खोगला कर देता है हाला कि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस बात से अंजान हो फिर भी लोग तंबाकू का सेवन करती है जो की स्वस्थ के लिए बहुत हानिकारक है